तू हे वाट्सप गाइस माइनमी इचंदन विल्कम बैक टू अगेंड टेक्नो बीट्स तू ब्रदर आज को वीडियो काफे कि इंट्रस्टेड होने वाला है क्योंकि आज कि आम इस वीडियो में आप रभू को एक ऐसा ट्रिक विताने वाले हैं कि आप किसी भी मुवाल के रिचार्ज पे 10% तक पैसे बचा सकते हैं तो इसलिए विना टाइम वर बात की आज की वेडियो हम स्टार्ट करते हैं तो उसके लिए हम लोगों पो अपना फ्लिप काट ओपिन कर लेना है बट आपको परले ही मैं बता दूं कि आपको रिचार्ज पे 10% बचाने के लिए आपके फ्लिप काट अकाउंट में सुपर पॉइंस होने जरूरी है तब ही आफ होगा तो चलिए फ्लिप काट ओपन कर लेते हैं अगर आपका फ्लिप काट अपडेट नहीं होगा तो आप प्ले स्टोर पे जाके अपडेट कर सकते हो देन आपको नीचे चले आना है नीचे आप लोगों को इस वाले आप्श किसी में नीचे भी फ़लतने ट्क आप था डञीरस लीस जएटर 睡午ाश देख सकते हो लोगों नीचे आये हैं नोर्म लोगों को यहां की बनीचारा हें इसके हमें एक बार क्लिक कर देना है तो देख सकते हो हमारे सामने कुछ आशा सब्सक्रा गटरENTS Pass लाईं आपको यहाँ पे अपना नमबर इंटर करना है या जिस मुवाल में रिचार्ज करना है वो उसका नमबर इंटर करना है 1929 बार 5, का यंख driving your phone , हमने हमें अपने नममर रेंटर कहले हैं , यहाँ पर लिखाएgend் पर लिखानऑ रीचारज के और दर नीव मम्मा इसपे एक हड़ार आपको क्लिक करदेना है , दें आपके सामने कुछ second loading लेगा , दें देंड़ सकते हो , इसे चले आएंगे, तो देख सकते हो हम लोगों का ऐसा पेज उपन हो चुका है, तो देन यहाँ पर आप रिकांडेड में भी जा सकते हो, और इसके सल टारिफ में भी जा सकते हो, तो फ्लार मेरा फोन जो है, वो इस समय रोटेट है, इसलिए नीचे का उपस नहीं दिखा र होगा, लैंडिस्केप मूड में है, इसलिए ऐसा दिखा रहा है मेरे में, आपका प्रोटेंट मूड में होगा, तो आप में क्लियरली सारे अमाउंट दिखाई देंगे, तो मान के चलिए मैं 60 नहीं, 120 नहीं, तो एक क्यासी मान के चलिए मेरेको रिचार्च करना है, इस प इस पे एक बार क्लिक कर देंगे, तो आपका 10 रुपीज माइनस हो जाएगा, फिर्स्ट बार करेंगे तो आपका 50 रुपीज माइनस होगा, तो देख सकते हो हमारा 111 रुपे अमाउंट हमको पीक करना है और 10 रुपीज हमारे सूपर कोई से कटेंगे और इस पे 0 प्रोसेसिंग फीस है अगर आप पे अप्लिकेशन से करते हो तो आपने नोटिस किया होगा कि 1-2 रुपे एक्स्रा चार्जिस करता है बट फ्लिपकार्ट पैसा नहीं है आप को जीरो परसेसि लगेंगे अब जितना चाहेगे पार इतना नोट पर सकते हो हरेड़़फार कर सकते हो वह भी लिंटेड आपके पास जितना सूपरणों हो दोगर आ को अपना पैसा से कर सकते हो यहां पर अब जो पेमेंट मेठोड चूछ कर सकते हो यहां पर more payment method पर click करेंगे तो बहुत सारे payment method है अब लोगों दिखा दोते हैं देख सकते हो PTM UPI यहाँ पर PTM UPI, UPI, credit card, cash on delivery available नहीं है, netbanking नहीं और EMEI भी नहीं आपको चाहे तो PTM UPI से करना है या UPI कि CF से यहाँ पर कर सकते हो और credit card, debit card, ATM card किसी से भी कर सकते हो बट मैं आपको recommend करूंगा कि आप ATM card या debit card से करना, क्योंकि उसमें recharge processing में नहीं जाता है, बट किसी किसी में ऐसा होता है, processing में जाने का कारा यही है, कि जब मैंने recharge किया था, तो मैंने payment का request डाला अपने UPI पर, तो payment मैंने कर दिया, बट flip card को open किया तो restart हो गया flip card, जिसकी वज तो पांच मिनट बाद हो गया, ऐसी बात में कि आपका पैसा कट जाएगा और recharge नहीं होगा, बट पांच से जस मिनट आदे घंटे तक लग सकते हैं, इसलिए मैं recommend करूंगा कि आप debit card से, या credit card है तो अच्छी बात है, debit card या ATM card से करो, तो आपका recharge instant हो जाएगा, कोई problem नही मैं, ATM UPI ही चूच कर लेता हूँ, देख सकते हो मैंने चूच कर लिए हैं तो यहाँ पर continue option आ रहा है, इस पर एक बार click कर देंगे, तो देख सकते हो हम लोगों के पास पांच मिनट का timer चल ला है, उपर से देख सकते हो, हमारे पास 14 रुपेका आ चुका है request, हमारे पास 14 रुपेका आ चुका है request, तो मुझे pay नहीं करना है, बस मैंने आप लोगों को बताने के लिए दिखाया है, तो चलते हैं अपने flip card account में, उपन कर लेते हैं हम अपना flip card, तो जैसे देख सकते हो, restart open हो रहा है, flip card हमारा, same condition मेरा तब भी गुआ था, मैंने जब recharge, recharge का पैसा pay किया था, तो restart हो गया था मेरा flip card, जिसके वज़र से मेरा recharge processing में चला गया था, अगर आपका भी ऐसा होगा, तो आपका भी pending जा सकता है, तो account में मैं चला जाओंगा, यहाँ पर आपका recharge orders में ही जाएगा, orders में चले जाना है आपको, देख सकते हो, एक सरक्यासिक recharge का जो payment है वो pending में चला गया है, और मेरा जो success हुआ था वो भी मैं दिखा देता हूँ अप लोगों को, देख सकते हो, 12 सितंबर को मैंने किया था, एक सरक्यासिक रुपय का recharge पर एंडिंग में नहीं है, वो success हो चुका है, और जस्ट मैंने, रिचार्ज किया तो उसके 5 से 10 मिट के अंदर हो गया था, देख सकते हो, और यहाँ पर मैंने 15 रुपी सुपर कोई से पे किये थे, और 140 सितंबर मेरे लगे थे, एक सर पच्पन वाला रिचार्ज था, आप एटेल के यूजर होगी तो आपको पता होगा कि एक सर पच्पन का रिचार्ज है एटेल में अवेलिवल है, लिम्टेट कॉलिंग वाला, देख सकते हो, यहाँ पर नीचे, एक सर पच्पन रुपए, तो गाइस, आज की वीडि याँ लाँ जातौ यहाइस के बाई